नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है Global Atomy Network टीम वारियर में दोस्तों अधर करेंगे जूम मिटिंग कैसे सेट अप करें जूम मिटिंग जूम वीडियो कोण्फरेंसिंग में प्रोफाल सेट अप कैसे करें और जूम मिटिंग का लिंक कैसे क्रेट करें तो इस पूरे व यह वेब सरी आप देख रहे हैं यह मेजुख से वेब साइब अब करना है और क्लिक करने के बाद यह विपसाइट इस तरिके से उपन हो गिरी वेलनागी यह साइन भीस्ट, पर यह सब्सक्राइबं, यह सिर्फ लेप PC के लिए बना रहा हूँ ठीक है और मोबाइल अप्लिकेशन के लिए आप हमारा जो नया वीडियो आएगा वो देखेगा और आप अगर आपके पास लैप्टोप करते हैं आप अपना पिक कैसे क्रियेट करते हैं और जूम मिटिंग का जो लिंक है वो कैसे क्रियेट करना यह सारी चीजे मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा तो आशा करता हूं कि यह वीडियो आपको पसंद आएगा इसको कंट्यूनी देखिए नेक्स स्टैप साइन पर आपने क्लिक किया जैसे आप से उने पर क्लिक करेंगे तो इस तरीके के एक नई विंडो पन होगी आपके सामने इसमें आपको फोर वेरिफिकेसिंट प्लीज कंफर्म यूर डेट बडर्द तो वरिफिकेशन करने के लिए यहां पर आपको डेट बर्द डालना होगा जैसे आप डेट बर्थ डालेंगे तो राइट साइड में continue एक option है इसके उपर आपको क्लिक करना है next जैसे continue option के उपर हम क्लिक करेंगे इसके बाद आपको अपनी email ID डालना है ठीक है तो आपको यहाँ पर अपना email ID put up करना है जो भी आपकी Gmail ID है Gmail ID आप अपना यहाँ पर डा यहाँ डाले सई email address आप डालेगा यहाँ ठीक है next sign up पर जैसे हम क्लिक करेंगे तो एक नया message आएगा स्क्रीन के उपर we have sent an email to रमेश123 at gmail.com जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपकी email ID की उपर एक message send क्या जाएगा आप अपना inbox सेख कीजे email को open कीजे वहाँ पर एक link होगा click the confirmation link in that email to begin using zoom आपकी email में एक link send करेंगा zoom तो उस link पर आपको click करना है click the confirmation link तो यह आपकी email ID verify करेंगे कि आपकी email ID सही है या नहीं है तो जैसे आपकी email ID पर जो link जाएगा उसको आप confirm करेंगे अगर आपको zoom की तरफ से कोई भी email नहीं मिले तो resend another email तो second email आप यहाँ से generate कर सकते हैं तो आप अपना inbox search कीजिए उसके उपर एक zoom का link दिया होगा उस link पर click करेंगे तो आपकी email ID verify हो जाएगी उसके बाद आपको अपना password यहाँ पर create करना है next step में ठीक है जैसे आप link पर click करेंगे तो इस तरीके की window open होगी तो आपको email ID put up करना है password put up करना है फिर sign sign up करना आपको ठीक है और sign up करने के पस्चाथ किस प्रकार की जो बिनार की window open होकर करके आ जाएगी यह उपर आप जो green clear कर देख रहें इसको close किजिए right side में जाकर करके इस तरीके की window open होगी आपका profile है यह ठीक है तो जैसे कि मैंने profile अलड़ी पहले setup कर रखा है यहां पर ठीक है तो personal meeting ID आप यह है और right इसके downside में आप देख रहें zoom का link है और right side में password है तो advance में आप अपना जो personal meeting ID भी send कर सकते हो और password भी send कर सकते हो लेकिन कोशिस कीजिए कि जब आप meeting conduct करें एक accurate time के उपर ही आप अपने team को ID और password send कीजि advance में ID send करने का जो idea है वो आपके उपर depend करता है कि आप किस तरीके की meeting arrange करना चाते हैं तो यहां पे show पे click करेंगे तो आपका password यहां पे open हो जाएगा और ID पे click करेंगे तो यह आपका ID open हो जाएगा यह आपका permanent ID और password है तो इसको आप देखिए ठीक है तो यहां पे आपका ID और password screen में दिखाए दे रहा है और यह सारी information है जो नीचे scroll करके आपको देखनी है ठीक है अब next मैं आपको बताऊंगा कि यहां पे आप अपना profile setup कैसे करें आप प्रोफाइल के अंदर है ठीक है जो photo picture कैसे लगानी है वो देखिए change के उपर यहां पे click करना है picture का जो box है जैसे आप change के उपर click करेंगे यहां पे left side में आप देख रहे हैं upload तो इस upload पे आपको click करना है ठीक है और आपको अपने PC, computer, laptop के अंदर आपके pick होनी चाहिए तो यहां से आपके pick upload हो जाएगी इस section में ठीक है तो जैसे ही मैं आप upload पे click करूँगा तो मेरे laptop में जैसे तो मैंने यह pic upload कर दी अब अप्लोड हो रहा है तो इस pic को मैंने select किया यहां पे scroll किया ठीक है crop किया यहां पे और right side में save पे click किया ठीक है और जैसे मैं right side में save पे click करूँगा तो यह pic यहां पे upload हो जाएगी तो इस तरीक से आपकी identity यहां पे verify हो जाएगी ओके आपकी ID यहां पर verify हो जाए कि right side में जो Atomy, Rattor, Name देख रहे हैं आपको अपना नाम भी update करना है कि आपका नाम राम है, शाम है, रहीम है जो भी आपका नाम है वो आपको यहां पर लिखना है ताकि आपकी pick और आपके नाम से आपके जो प्लाइन है आपके जो बोस है, वो आपको recognize कर सके कि हाँ, ये मेरी team का leader है ठीक है, तो right side में आप देख रहे है Edit का option, तो नाम अगर आपको change करना है ये तो pick का option आपको समझ में आगया होगा इतना right side में Edit पे click करेंगे, तो यहां पर आप अपना first name और last name कर सकते हैं, first name में कुछ भी लगा सकते हैं last name में पे अपना district add और कर सकते हैं, state का नाम भी add कर सकते हैं तो जैसे मैंने ये change कर दिया, Mr.Rathod तो यहां पे नाम easily update हो जाता है, ठीक है तो आप अपना नाम, district का नाम और state का नाम अपने नाम के पीछे add कर सकते हैं जो meeting कैसे start करें, right side में आपको with video of और with video on पे click करना host meeting पे ठीक है, तो जैसे हम host meeting पे click कर रहेंगे, तो with video of पे करेंगे with video of आपको meeting करने हैं, या with video on उस पे click कीजिए, और फिर एक छोटा सा link आएगा, उस पे click करेंगे, तो इस परकार से ये zoom की window open हो जाएगी, ठीक है, जैसा कि आप center में देख रहे हैं, meeting topic, आप यहाँ पे कुछ भी choose कर सकते हैं, advance में host में जैसे आप उपर नाम देख सकते हैं, निचे left side में join audio, right side में invite others, तो यहाँ पे मैं invite others, others के उपर click करूँगा, क्योंकि मेरे को link send करना है, और यह host का नाम भ ID और password आ जाएगा, अगर आप, आपकी same user ID password नहीं देना चाते हैं किसी को, तो zoom की advance में meeting और ID नहीं देना चाते हैं, एक नया link create करना चाते हैं meeting का, तो इस तरीके से आपको करना है, तो यह पूरा आपको copy करना है, आप WhatsApp, Facebook, Messenger के थुरूँ, आप अपने friend circle को send कर सकते हैं, व आउ करने के बाद अगर आप meeting एक host या दो host या तीन host या चार host बनना चाते हो, कि आप चाते हो कि आपके दो friends meeting host करें, और कुछ powerpoint presentation वो represent करें किसी को, तो इस तरीके से, right side में देख रहे हैं, तो यह आपका नाम आ गया, आपकी pick आएगी, इस परकार से Mr. Arthur host me, ठीक है, second य मेरे mobile से मैं link send कर रहा हूं, तो right side में उस पर भी नाम है, और right side में उस पर pick नहीं लगा रखी मैंने, तो जब भी आप meeting attend करें किसी की, आप अपनी profile pick, नाम, district का name जरूर लगाईए, ताकि आपका recognition हो, कि आप किस team से हैं, और कहां से हैं, आपके boss या apply नापको वरिफेर, औ जैसे mute करना हो, तो right side में mute all पर click करेंगे, allow participant to unmute then yes पर click करेंगे, इस परकार से audience का voice है, वो आपको disturb नहीं करेगा, शिरफ आपकी voice है, आपकी zoom meeting के जितने भी leaders है, उनको सुनाई देगी, और यहां पर chat करना हो, तो नीचे chat के उपर clicker के right side में आप message type कर सकते हैं, तो आपका जो message है, वो सभी के पास आएगा, वो देख सकते हैं इस परकार से, जो नीचे screen पर chat का option है, यहां पर click करके ठीक है, और share screen करना हो, तो यह share screen पर यहां पर आप कर सकते हैं, तो next video में मैं आपको और बताऊँगा, अगर host बनाना हो, आप किसी को, तो make host पर click कीजी, right side पर click कर करेंगे, तो किसी भी members को, आप host बना सकते हैं, यहां पर, तो इस परकार से, यह mister art road is the host, तो आप यहां पर दो host हो गए, एक आप खुद, और एक आपका friend, ठीक है, इस परकार से, हो गए, तो आशा करता हूँ, यह video आपको पसंद आया होगा, दोस्तों, आप इस channel को like कीज कीजिए, share कीजिए, subscribe कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा, अगर आप अपने team में zoom meetings करते हैं, तो इस channel को आप like कीजिए, share कीजिए, ताकि आपके leaders profile पी set करके, zoom meeting का link कैसे create करते हैं, और zoom का profile कैसे set करते हैं, सारी जानकारी हो यहां से, लेस के time to time हम video आपके लिए लगते रहेंगे, तो आप हमारे channel के साथ जूड़े रहें, thank you, very much